Welcome friend, नमस्कार। मैं Dr. Pradeep Kumar आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। भाइयों, काफ़ी सारे लोगों की नसों में कमजोरी आ जाती है, जिससे वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं। लेकिन काफ़ी सारे लोगों को यह पता नहीं होता है कि नसों में कमजोरी के आ जाने पर क्या लक्षण आते हैं, जिसकी वजह से वो सभी लोग अपनी वक्त पर सही जांचों को कराकर अपना सही इलाज नहीं करा पाते हैं, जिसकी वजह से लंबे समय तक नसों में कमजोरी के बने रहने पर उनको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। तो भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा कि नसों में कमजोरी के आ जाने पर क्या लक्षण आते हैं, जिसे समझकर आप अपनी वक्त पर सही जांचों को कराकर, सही इलाज कराकर अपने जीवन को बचा सकते हैं। तो भाइयों, इस विषय में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो भाइयों, इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। हाथों और पैरों में सुन्न का आ जाना और झंझनाहट का होना, नसों में दर्द का होना, नसों में ऐंठन का होना, हल्का सिर में दर्द का होना, सोचने की क्षमता का कम हो जाना, नसों का चढ़ना, कमजोरी और थकान का बना रहना, चक्कर का आना, चिंता या डिप्रेशन का हो जाना, आँखों से कम दिखना, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का कम हो जाना, सूंघने की, स्वाद चखने की, छूने की या सुनने की क्षमता का कम हो जाना और भाइयों झटकों का लगना। तो भाइयों, नसों में कमजोरी के आ जाने पर ये सभी लक्षण आते हैं। तो भाइयों, अगर आपको ये लक्षण हैं तो आप सही डॉक्टर के पास जाएं और भाइयों जांचों को कराकर बीमारी का पता करके उस बीमारी का सही डॉक्टर से ही इलाज कराएं। भाइयों, उल्टा सीधा इलाज बिल्कुल भी ना कराएं, क्योंकि भाइयों नसों में कमजोरी के बने रहने पर आगे चलकर मरीजों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। भाइयों, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो भाइयों आप मुझसे कमेंट करें, मैं आपके हर कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। नमस्कार भाई।